स्वागत एक बार फिर से आपके अपने चैनल डिफेंस ट्यूटर में आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इंडियन एर फोर्स के निव नोटिफिकेशन के बारे में यह नोटिफिकेशन आपका एफकाइट के डिगारिंग होगा तो चलिए जानते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या क्या कैसे कैसे हमें भरना पड़ेगा कब से यह नोटिफिकेशन भरना स्टार्ट होगा इस लिमिट क्या क्या होंगे आपके किन ब्रांचों के लिए वेकेंसिया आई हैं कितने कितने वेकंशिया है और क्या मेन और ओमें दोनों ज्वाइन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं इन सभी चीजों के complete details के बारे में तो चलिए हम बरते हैं सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आपके इस फॉर्म को स्टार्टिंग से परते हुए आपको बताते हैं कि यह जो फॉर्म आपका वह इनवाइट किया गया है मेन अंटे सिदिजन तो यह सब मेन काम क्या है हमारा मेन काम है हमें पर दाथ रल चुका है कि मेन रोमेन दोनों भर सकते हैं दूसरा क्या है कि मीन और में पर शॉक्ते है कि आपकरSmel रहता के यहाँ वह सन सब्दीत ANDREW की अपको मैं यह been ट्वंटी ट्वंटी टू बैच है और आपका NCC special entry भी है यहाँ पे आपका ठीक है तो यह आपको हमने बदा दिया फिर नेक्स्ट हम आपको बदा दे कि यहाँ पे जो अप्लिकेशन है यह आपका एप्लिकेशन सौर्ट सर्विस कमिशन और आपका पर्मनेंट कमिशन दोनों के लिए निकाला गया है यहाँ पर रह्म जानेंगे कि ब्रांच और कोर्सानोंबर और वेकेंसि के बारे मैं जैसे कि Аपका इफकरेट इंट्री होगा यहां पर आपका इक्वेट्र अंपर टेंकल इक्वे कोर्सानोंबर टीकर्फार इस सबी में आपके यह उनीस है और 76 है यही का उनीस है और आपका इससी में 76 है एम का आपका प्रवनेंट कमिशन में 7 है और इससी का 27 है ठीक है नेक्स्ट आपका है NCC Special Entry ठीक है इसमें NCC Special Entry में सीफ आपका Flying Branch के लिए है यहाँ पर टेकनिकल और टेकनिकल दोनों के लिए नहीं है ठीक है तो आप उसके वेकंसी और सीर्स के बारे में पढ़ली जाएगा नेक्स्ट हम जानेंगे यहाँ पर डिस्क्लेमर है डिस्क्लेमर इसमें परवनेंड जोब मिलेगा तो वह आपका सिर्फ में के लिए है और आपका SSC जो है सौर्ट सर्विस कमिशन वह में और में दोनों के लिए है ठीक है चलिए नेक्स्ट हम जानेंगे अब एज के बारे में जो है आपका Flying Branch के लिए यानि फ्लाइंग ब्रांच का जो आ 2003 के बीच में आपका date of birth होना चाहिए ठीक है दो जनवरी 1999 से आपका एक जनवरी 2003 के बीच में आपका date of birth होगा तब आप Flying Branch के लिए भरने के लिए eligible हो पाएंगे नेक्स्ट आपका क्या है Ground Duty Technical or Non-Technical Branch के लिए 26-26 का होना चाहिए और 20-26 की बीच में आपका date of birth होना चाहिए तब आप Ground Duty Technical or Non-Technical दोनों के लिए आपका eligible होगे नेक्स्ट आपका क्या Notification आपका वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे ऑफिसल वेबसाइट पर बता जा रहा है नीचे है physical medical standard education qualification and selection ठीक है आपका बता जा रहा है कि वह सभी आपको एप्लिकेशन आपको वेबसाइट पर दे दिये जाएंगे ठीक है तो आप जाकर उसको आपका लेबल और MSP ठीक है flying officer का 56,000 से लेकर एक लाग 37,000 के बीच में है लेबल 10 है आपका MSP कितना है आपका 15,000 है ठीक है तो यह सब आप पढ़ लीजेगा यह कुछ में कुछ जादा है नहीं next आपका as per 7th CPC allowance आपका allowance प्रिवेलेजेज है ठीक है और next आपका insurance बताया ज कीजिए आप खुद से पढ़िएगा यह सौट notification है तो इसमें हम आपको इतना सारा बताएंगे तो बहुत ही लंबा हो जाएगा वीडियोज ठीक है अगर किसी पर डाउट होगा तो आप बताएगा हम आपको लिए उस चीज़ पे separate वीडियो बना कर बताएंगे ठीक है और आपको यहां पर बता दे कि यह आपका application है इसमें आपको 800 रुपया चार्ज लगेगा 800 रुपया में आपको form को भरना पड़ेगा और यहां पर जो आपका contract होगा online यहां पर यह offline नहीं होगा सो परसान होने विल्कुल नहीं है कुछ बच्चे को लगेगा कि offline होगा कहीं त साथ वहां पर अभी तक update नहीं हुआ है तो आप जाकर वहां पर देख लिएगा कुछ समय कबाद यह आपका update हो जाएगा ठीक है क्योंकि बहुत सारे अदर साइट से हैं जिन पर यह सभी update कर दिया गया है और आपके employment news में आने के बाद ही आपका official site पर update होता है तो में भी कहीं लेट हो वहां पर update होने में तो जाकर आप उसे वहां पर चेक कर लेजेगा कुछ समय कबाद वहां पर notification आपको देखने के लिए मिल जाएंगे ठीक है तो चलिए रखते हैं इस वीडियो के ही पर आपको जो भी सॉट नोटिफिकेशन था हमने आपको होता दिया और ज जैसी नोटिफिकेशन वहां पर दिखी जाते हैं तो आप जाकर सारे को अच्छे से पढ़ लिजेगा कोई डाउट होगा तो कमेंट वक्स में आप लिख सकते हैं ठीक है तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं पर मिलेंगे नेक्स वीडियो में थैंक्स पर आचिक माई